कई बार हमारे साथ ऐसा हो जाता है कि अचानक ही हमें राजमा या rajma chawal खाने की इच्छा हो जाती है, लेकिन राजमा को बनाने के लिए कम से कम हमें सात से आठ घंटे इसको भिगोना पड़ेगा। तो आज मैं आपके साथ ऐसी ट्रिक शेयर करूंगी, आपको ना तो घंटों भिगोना पड़ेगा और ना ही इनको उबालना पड़ेगा। झटपट से 10 से 15 मिनट में बढ़िया टेस्टी सी राजमा करी की सब्जी बन करके तैयार होगी। स्वाद ऐसा कि सच मानिए आप इसको बार-बार बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए देरी किस बात की, झटपट वाले राजमा की सब्जी बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिए हैं तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, दो हमने बड़े साइज़ का प्याज ले लिया है, साथ ही में हमने ले लिया है आठ दस कलियां लहसुन की, तीन चार हरी मिर्चें और थोड़ा सा अदरक जिसको हमने छील लिया। अब हम यहाँ पर प्याज को काटेंगे। तो यहाँ पर मैं चाकू से बिल्कुल बारीक बारीक प्याज को कट कर रही हूँ। आपको यहाँ पर प्याज को मिक्सी से नहीं पीसना है, यानी कि इसकी फाइन प्यूरी नहीं बनानी है। आपको या तो इसको चॉपर से चॉप करना है या कद्दूकस से कद्दूकस कर लेना है या फिर चाकू से इस तरह से इसको बारीक बारीक काटना है। इस तरह से बनी हुई जो करी होती है वो ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो लीजिए हमने दोनों ही प्याज को बारीक काट लिया है, तो इसको हम अलग रख देते हैं। अब हम लेंगे मिक्सी का जार और इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च, अदरक, लहसुन की कली और साथ में हम आधा टमाटर डाल देंगे। तो आधे टमाटर को हम पीस करके इस्तेमाल करेंगे, बाकी टमाटर को हम बारीक बारीक इस्तेमाल करेंगे। तो इसको हमें बहुत फाइनली नहीं पीसना है, थोड़ा सा मोटा मोटा यानी कि दरदरा टाइप का पीसना है। अगर आप इसमें पानी डाल करके पीसेंगे तो ये बहुत बारीक हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर हमें इसको बहुत बारीक नहीं करना था, तो हमने इसमें बिल्कुल एक बूंद भी पानी नहीं डाला। और आप देख सकते हैं किस तरह से ये मोटा मोटा पिसा है। मोटा पीसने से जो करी में फ्लेवर है ना लहसुन का, अदरक का, ये बहुत ही अच्छा आता है। तो बस अब हम टमाटर को भी इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो ये सारी तैयारी मैंने पहले से ही करके रखी थी। अब मैं आपको बताती हूँ राजमा की बढ़िया सी ट्रिक। इसके लिए हमने लिए हैं एक कप राजमा। सबसे पहले हम इन राजमा को दो तीन बारी अच्छे से पानी से धोएंगे ताकि ये थोड़े डस्ट वगैरह होगी वो ख़त्म हो जाएगी और हल्के से राजमा की जो ऊपर की स्किन है वो थोड़ा नरम पड़ जाएगी। तो दो तीन बार कम से कम आपको इसको अच्छे से धोना है। तो इस पानी को फेंक करके हम इसको एक दो बार और धो लेंगे। अब ये मैंने ले ली है इडली वाली प्लेट। तो क्या करेंगे, इन सभी खांचों में हम एक एक मुट्ठी के करीब राजमा को रखेंगे। राजमा बहुत ज़्यादा आपको भरना नहीं है इन खांचों में, याद रखिएगा, क्योंकि ये कच्चे हैं, फूले हुए नहीं हैं, इसलिए हम इसको थोड़ा-थोड़ा ही भरेंगे। और जितना खांचा है उसके स्पेस से आपको थोड़ा कम ही भरना है, क्योंकि जब ये फूलेंगे ना तो इसकी क्वांटिटी थोड़ा बढ़ जाती है। ठीक है, तो तीन प्लेट में भी आप भर सकते हो। तो यहाँ पर जिस हिसाब से थे मैंने सिर्फ दो प्लेट ही ले ली हैं। तो बस अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर जो इडली वाला बर्तन था नीचे वाला, उसको हमने रखा है और इसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी।
अब हम इसमें डालेंगे एक बहुत ही सीक्रेट चीज़, जिसको डालने से राजमा बहुत ही जल्दी गलते हैं और उबल भी जाते हैं। तो ये हम डाल रहे हैं एक चम्मच भर करके नमक। नमक डालने से जो स्टीम बनेगी ना, वो नमक वाली स्टीम बनेगी, यानी कि जो भाप बनेगी वो नमक वाली बनेगी। और नमक कितना ज़्यादा क्षारीय होता है, किसी भी चीज़ को गला देता है। तो बस ये ट्रिक आपको ज़रूर करनी है, एक चम्मच भर करके आपको इसमें नमक डालना है। अब हम गैस को ऑन कर देते हैं और इस पानी को हम अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो पानी जो है वो गर्म हो चुका है, देख सकते हैं आप किनारे पर बबल्स बनने लगे हैं। तो अब ये जो राजमा की प्लेट थी इनको हम अरेंज कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस ट्रिक में हमारे एक साथ दो काम होंगे। ना तो हमें राजमा को भिगोना पड़ेगा फुलाने के लिए और ना ही इनको हमें उबालना पड़ेगा। बस हम ढक देंगे और लो फ्लेम पर 15 से 20 मिनट के लिए इनको ऐसे ही भाप में पकने देंगे। तो इसमें नमक वाली जो भाप बनती है ना, उसकी वजह से राजमा बहुत अच्छे से अंदर तक गल जाते हैं और पहले वो फूल जाते हैं, वहीं के वहीं पक भी जाते हैं। तो यहाँ पर लगभग मुझे पंद्रह मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं राजमा कितने अच्छे से पक चुके हैं, गल गए हैं बिल्कुल। ना तो हमें इन्हें अलग से घंटों भर तक भिगोने की ज़रूरत पड़ी और ना ही अलग से उबालने की। तो चलिए मैं आपको चेक करके भी बता देती हूँ कि ये अच्छे से पके अंदर तक या नहीं। तो बस एक राजमा को हम इस तरह से मसल करके चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से ये अंदर तक पक चुके हैं। तो है ना बहुत ही बढ़िया सी ट्रिक। तो ये जो राजमा है थोड़े से पुराने हो चुके हैं, इसलिए इनका कलर थोड़ा सा आपको डार्क समझ में आ रहा होगा। तो आपके पास जो भी हो आप उनका इस्तेमाल करिएगा। बस आपको एक चम्मच भर के नमक इसमें ज़रूर डालना है। तो अब हम दोनों ही प्लेट्स को निकाल लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो नीचे का पानी है वो काफ़ी डार्क हो चुका है। तो इस पानी का हमें यूज़ नहीं करना है, इस पानी को हम फेंक देंगे। तो बस पंद्रह मिनट में हमारे राजमा बढ़िया पक के रेडी हो चुके हैं। हमने पहले ही प्रिपरेशन सारी कर ली थी, तो फटाफट से अब हम राजमा की सब्जी बना लेते हैं। यहाँ पर हमने कढ़ाई में डेढ़ बड़ा चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें हम दो तीन तेज पत्ता डालेंगे। यहाँ पर थोड़ी सी मैंने दालचीनी के टुकड़े ले लिए हैं, तो दालचीनी हम डाल देते हैं। साथ ही में अब हमने जो अपना पेस्ट बनाया था ना, अदरक लहसुन और हरी मिर्च टमाटर वाला, इसको हम डालेंगे। अब हम इसको हल्का सुनहरा होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। तो लगभग मैंने इसको एक मिनट तक फ्राई किया। आप देख सकते हैं लाइट गोल्डन कलर हो चुका है। तो अब हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और प्याज को भी हम मध्यम आंच पर बढ़िया से लाइट गोल्डन होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, प्याज का कलर बढ़िया सुनहरा हो चुका है। तो चलिए अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर लेते हैं। तो इसमें हम बहुत ही बेसिक मसाले डालेंगे, क्योंकि जो राजमा करी होती है ना, बहुत ही सिंपल मसाले का इस्तेमाल किया जाता है। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच भर करके, यानी कि यहाँ पर दो मैं छोटी छोटी चम्मच डाल रही हूँ, धनिया पाउडर, और साथ ही में हम आधा चम्मच डालेंगे इसमें गरम मसाला। अगर आपके पास राजमा मसाला है तो आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बट बिना राजमा मसाले के भी ये करी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल देते हैं और अब हम अच्छे से मसाले को मिक्स करते हुए इसकी करेंगे बढ़िया सी भुनाई। तो हमने इसको अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए टमाटर और टमाटर को भी मिक्स करते हुए वापस से हम इस मसाले को अच्छे से भूनेंगे। अब हमें जब तक भूनना है जब तक कि बढ़िया से खुशबू नहीं आने लगती और टमाटर हल्के मैशी से नहीं हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमने टमाटरों की प्यूरी इसीलिए नहीं बनाई थी, थोड़ी सी इस्तेमाल किया था पीस करके, क्योंकि जो छोटे छोटे से टुकड़े रहते हैं ना, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो भाई इसमें हमने हमने नमक नहीं ऐड किया है तो हम नमक भी डाल देते हैं। तो मसाला तो हमारा लगभग भुन चुका है, लेकिन हमें टमाटरों को अभी थोड़ा सा गलाना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, इसको हम ढक करके पकने देंगे। इससे हमारा मसाला भी अपने आप भुन जाएगा और टमाटर भी हल्के से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर लगभग मैंने दो मिनट तक इसको ढक करके पकाया है और आप देख सकते हैं जो टमाटर हैं वो काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो एक बार हम करछली से इनको हल्का हल्का सा दबा देते हैं। तो बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इस मसाले से और इसका जो टेस्ट होने वाला है ना करी का, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होगा। तो बस हमने इसको अच्छी भी मैश कर लिया है। छोटे छोटे से टुकड़े अभी भी हैं टमाटर में, यही हमें चाहिए भी थे, ये अपने आप में फ्लेवरफुल होते हैं। हमारी जो करी है या जो तली है ये बनकर के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसमें डालेंगे राजमा और राजमा को भी करी के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए कम से कम दो मिनट तक हम भूनेंगे। तो यहाँ पर हम जल्दबाजी नहीं करेंगे, अच्छे से हम इसकी भुनाई कर लेते हैं एक बार, फिर हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने इसको दो तीन मिनट तक बढ़िया से भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पानी यहाँ पर आपको अपने हिसाब से ऐड करना है, आप कितनी गाढ़ी ग्रेवी खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से आपको इसमें पानी डालना है। तो यहाँ पर मैंने पूरा एक गिलास भर करके पानी ऐड कर दिया है। पानी को भी हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब हम इसको ढक करके चार पाँच मिनट के लिए अच्छे से वापस से पकने देंगे। तो हम इसको लिड से कवर कर देते हैं। तो हमने राजमा को चार पाँच मिनट के लिए बढ़िया से पका लिया है और फाइनली हमारी जो राजमा की सब्जी है बन करके बिल्कुल तैयार है। तो ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे। तो लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारी झटपट बनने वाली राजमा मसाला करी। देखा फ्रेंड्स आपने, हमने बिना किसी झंझट के इसको झटपट से बनाया है। तो चलिए अब हम इसको बोल में निकाल लेते हैं।
अब आप इन राजमा को या तो रोटी, नान रोटी या फिर चावल के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बहुत से लोग rajma chawal खाना बहुत पसंद करते हैं और राजमा बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं क्योंकि ये हाई प्रोटीन से भरपूर होते हैं। तो इस तरह से कभी भी आपका अचानक राजमा खाने का मन करे तो बिना संकोच के फटाफट से ये ट्रिक फॉलो करिए और फटाफट से ही अपने रेस्टोरेंट से बढ़िया राजमा घर पर बना करके तैयार करिए। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।